कुल्फी कुमार बाजेवाला स्टार प्लस का एक ऐसा सीरियल है जिसने बहुत कम वक्त में TRP चार्ट के साथ साथ फैंस के दिल में खास जगर बना ली है इस सीरियल में कुल्फियों सिकंदर के अटूर और बाप बेटी के प्यारे रिष्टे से ओडिन्स पूरी तरह बन चुकी है लेकिन अब इस शो को ले कर एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है जी हाँ, बताया जा रहा है कि मेकर्स शो की गिर्टी TRP से खुश नहीं है और उन्होंने इस वज़े से लिया है एक बहुत बड़ा फैसला जी हाँ, जल्दी मोहित मलिक के सीरियल को स्टार प्रस का एक नया शो रिप्लेस करने वाला है क्या हुआ, सुनकर चौक गए ना आप, लेकिन इस सच है मगर घब राये मत, आपका फेबरेट शो और फेर नहीं हो रहा है बलकि सीरियल का टाइम स्लोट चेंज किया जा रहा है और कुल्फी कुमार बाजे वाला की जगा एक नया होरर शो टेली कास्ट होगा आखिर कौन सा शो रिप्लेस कर रहा है कुल्फी कुमार बाजे वाला को साथ ही किस नई टाइमिंग पर कुल्फी और सिकंदर का ये नया शो टेली कास्ट होगा आई आपको बताते हैं दरसल मोहित मलिक के सीरियल को गुल खान का ही एक नया सुपरनाचरल शो ये जादू है जिनका 14 अक्टूबर से रिप्लेस करने वाला है इस नई शो में आक्टर्स विक्रम सिंग चोहान और अधिती शर्मा लीड डोल में नजराएंगे और 14 अक्टूबर से ये नया नवेला शो आप सभी के बीच कुल्फी कुमार बाजेवाला की टाइमिंग पर यानि रात सारे 8 बजे ओन एर होगा इसके साथ ही 14 अक्टूबर से कुल्फी और सिकंदर का शो अपनी नई टाइमिंग यानि शाम सारे 6 बजे दिखाई देगा बताया जा रहा है कि कुल्फी कुमार बाजेवाला की टाइमिंग बदनने का फैसला शो की गिरती टी आरपी के बज़े से लिया गया है क्योंकि ये शो तारग महता का उल्टा चश्मा तुझसे है रापता जैसो शो उसके साथ साथ 8 बज़े की टाइमिंग पर इन सीरल से मात था रहा था ऐसे में शो की अच्छी टी आरपी के लिए मेकर्स ने इसे साथे 6 बज़े की टाइम स्टॉट में खिसका दिया है खैर शो की टाइम स्टॉट के चेंज पर कुल्फी कुमार बाजेवाला के लीड अक्टर मोहित मली का शोकिंग स्टेक्मेंट भी सामने आया है और उनने पिंक विला से बात करते हैं बताया की शो की टाइमिंग के चेंज होने पर वो बिल्कुल भी खुश नहीं है और वो बस अब उम्मीद ही कर सकते हैं कि टाइम बदलने से इसका सीरिल पर कोई अस्टॉट के चेंज है असर ना पड़े और टाइम स्लोट का फायदा सीरिल को मिले वेल फिलहाल तो चैनल की तरफ से लिएगे इस बड़े डीसिजन पर आप क्या सोचते हैं आपको क्या लगता है कुलफी कुमार बाजी वाला की टाइमिंग बदलने से इसका फायदा शोकुम मिलेगा लिखी अपनी ओपिनियन नीचे कमेंट बॉक्स पे